Hello friends, welcome to the UPSC Analyser. तो आज हम 15th JUNE का INDIAN EXPRESS डिस्कस करेंगे। आपको न्यूज़ के सारे नोट्स telegram चैनल पर मिल जाएंगे, तो मैं telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट न्यूज़ है, pushed by rising fuel and food prices, retail inflation breaches 6% comfort zone of RBI. तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अकॉर्डिंग जो आरबीआई है उसे इन्फ्लेशन रेट 4 प्लस माइनस 2 के बीच में रखना पड़ता है, मतलब 2 से लेकर 6% तक वो वेरी कर सकता है। लेकिन इस बार जो इन्फ्लेशन है वो 6.30 पर पहुंच गया है। वो बेसिकली इसलिए है क्योंकि फ्यूल के प्राइसेस, पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा जो कमोडिटी के प्राइसेस है वो भी बहुत ज़्यादा है। तो डब्ल्यू पी आई है वो बहुत ज़्यादा हाई पहुंच गया, 12.94%। ये इस-, इसलिए क्योंकि फ्यू-, फ्यूल प्राइसेस और कमोडिटी प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं। इसके अलावा low base effect, low base effect मतलब बेस इतना कम हो गया कि थोड़ा भी अगर बढ़ रहा है तो बहुत ज़्यादा बड़ा वो दिख रहा है। फॉर एग्जाम्पल जो जीडीपी, हमारी जीडीपी जो कॉन्ट्रैक्ट हुई थी 7.3% से, तो अब जीडीपी थोड़ी भी बढ़ेगी तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ दिखेगी क्योंकि जो बेस है वही बहुत ज़्यादा कम हो गया है। तो हम देख रहे हैं रिटेल इन्फ्लेशन 6.30% है मई में, जो कि 6 मंथ हाई है। तो जो रिटेल इन्फ्लेशन जो आरबीआई को 4 प्लस माइनस 2% में रखना था वो वाली लिमिट ब्रीच हो गई है। होलसेल इन्फ्लेशन लगातार राइज हो रहा है क्योंकि हाई क्रूड ऑयल प्राइसेस, उसके अलावा कमोडिटी प्राइसेस, ये सब बढ़ रहे हैं। तो अब आरबीआई के लिए एक बहुत टफ हो गया मैनेज करना ग्रोथ और इन्फ्लेशन को। तो ग्रोथ को मैनेज करने के लिए, ग्रोथ को बढ़ा-, बढ़ाने के लिए आरबीआई क्या करती है, आरबीआई अकोमोडेटिव इंस्टांस रखती है ताकि लोगों को सस्ते दरों पर लोन मिले। लेकिन अगर मार्केट में डिमांड बढ़ जाएगी और सप्लाई उतनी होगी नहीं तो उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से इन्फ्लेशन हो जाता है, क्योंकि लोगों के हाथ में अगर लो-, पैसा आएगा तो वो डिमांड करेंगे, अगर वो डिमांड करेंगे लेकिन मार्केट में उतनी सप्लाई नहीं होगी तो उसके कारण इन्फ्लेशन हो जाता है। तो आरबीआई को ग्रोथ और इन्फ्लेशन के बीच में बैलेंस रखने में बहुत दिक्कत हो रही है। लेकिन आरबीआई ने अपना अकोमोडेटिव इंस्टांस रखा है क्योंकि उनको ग्रोथ को प्रमोट करने की अभी ज़्यादा है कि हमें ग्रोथ को प्रमोट करना है और इन्फ्लेशन तो मैनेज हो जाएगा। तो while the RBI is unlikely to change its accommodative stance to the policy rate any time soon, there is also pressure on the government. अब, अ, जो फिस्कल पॉलिसी जो कि बेसिकली गवर्नमेंट बनाती है और एक मॉनेटरी पॉलिसी होती है जो कि आरबीआई बनाती है, तो गवर्नमेंट पे भी प्रेशर कि वो अपनी फिस्कल पॉलिसी किसी तरह करें ताकि ग्रोथ को और बढ़ाया जा सके। कोर इन्फ्लेशन है, कोर इन्फ्लेशन वो होता है जो नॉन फूड और नॉन फ्यूल इन्फ्लेशन होता है। इसके अलावा जो हेडलाइन इन्फ्लेशन होता है उसमें फ्यूल और फूड, फूड इन्फ्लेशन भी काउंट होता है, लेकिन कोर इन्फ्लेशन में फूड और फ्यूल इन्फ्लेशन नहीं काउंट होता, तो वो भी 83 मंथ हाई है 6.55% पे। अब हम नेक्स्ट न्यूज़ पर चलते हैं। तो S I I partner Novavax reports 90% efficacy, says focused first on developing countries. तो बेसिकली नोवावैक्स के ट्रायल्स का रिजल्ट आ गया है और उनका ये कहना है कि जो उनकी एफिकेसी रेट है वो 90% है। तो Novavax will prioritise developing countries for the initial supplies of the COVID nineteen vaccine. और नोवावैक्स का ये भी कहना है कि वो इनिशियल सप्लाईज जो होगी वो अपने डेवलपिंग कंट्रीज को देंगे, पहले वो डेवलप्ड कंट्रीज को प्रेफरेंस नहीं देंगे। Overall the efficacy of the vaccine was 90.4%, that is it showed the ability to bring down symptomatic COVID-19 cases by more than 90%. ठीक है, it should be noted that given that we have got a commitment of 1.1 billion doses, तो बेसिकली जो कोवैक्स है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो नोवावैक्स का ही एक इंडियन वेरिएंट है, कोवैक्स, तो उसको Serum Institute of India produce करेगा। तो वो 1.1 बिलियन डोजेस कुछ देने वाले हैं। A lot of our first doses are going to go into the low and middle income countries. तो बेसिकली उनका ये कहना है जो हमारा लॉट होगा वैक्सीन का वो हम डेवलपिंग कंट्रीज को देंगे। अब Novavax commitment to developing countries and India's ability to produce this vaccine are promising. तो इंडिया में एस आई आई भी इस वैक्सीन को प्रोड्यूस करेगा कोवावैक्स के नाम से। तो हमारे यहाँ जो वैक्सीन की शॉर्टेजेस है वो इससे डील की जा सकती है अगर एक और वैक्सीन बनने लगेगी। नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पे disengagement of troops China suggest major general level talks. तो बेसिकली जो ईस्टर्न लद्दाख में सारा मैटर चल रहा था गलवान और पेंगोंग सो वाला, तो 4 months after Indian and Chinese troops disengage in Pangong Tso, तो 4 महीने हो चुके हैं जब से चाइनीज ट्रूप्स ने डिसएंगेज किया पेंगोंग सो में, और 2 मंथ हो गए जब से कॉप्स कमांडर टॉक्स हुए थे, लेकिन उसमें कुछ इंपैक्ट नहीं पड़ा कॉप्स कमांडर टॉक्स का। तो बेसिकली चाइना ने बोला कि अब हम डिवीजन कमांडर्स लेवल की टॉक करेंगे। जो डिवीजन कमांडर्स होते हैं, level talks involve teams headed by officers of इसमें बेसिकली मेजर जनरल रैंक के ऑफिशियल्स होते हैं, और ये डिफरेंट होती है कॉप्स कमांडर लेवल टॉक से, क्योंकि इसमें ज़्यादा सीनियर ऑफिशियल्स होते हैं compare to the division commander level. A senior officer from the defense establishment said China has conveyed to India that negotiations for this engagement at Hot Springs and Gogra Post. At both places, small contingents of Chinese troops are on the Indian side of the line of actual control. और ये अब डिस्कशन होगा डिवीजन कमांडर्स के बीच में। तो आप एक बार मैप में इन सबकी लोकेशन ज़रूर देख लीजिएगा। हॉट स्प्रिंग्स कहाँ है, गोगरा पोस्ट कहाँ है, पेंगोंग सो कहाँ है, आपको हेल्प कर सकता है एग्जाम्स में। अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं। Now we are moving on to the next page. इस आर्टिकल में मैं सिर्फ आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें पॉइंट आउट करना चाहती हूँ, जैसे कि the point here I am trying to make is while decentralisation, कि कभी कभी डिसेंट्रलाइजेशन ठीक नहीं होता और सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी कहीं ना कहीं फ़ायदा कर जाती है। जैसे कि यहाँ पर एक पॉइंट है, the point here I am trying to make is why decentralisation is key to good governance, it may not always lead to desired results. ठीक है, ये माना जाता है कि डिसेंट्रलाइजेशन तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे, लेकिन कहीं कहीं ऐसा होता है कि वहाँ पे सेंट्रलाइजेशन ज़रूरी हो जाता है। Narendra Modi has been an advocate of decentralisation and more power in the hands of states की बेसिकली ऑथर का ये कहना है कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर वो डिसेंट्रलाइजेशन पर ही बिलीव करते हैं, वो चाहते हैं कि ज़्यादा पावर स्टेट्स को दी जाए। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने प्लानिंग कमीशन को स्क्रैप किया, ये इसी बात का मैनिफेस्टेशन है। However he rose to the occasion and move forward for centralise procurement and management of Covid vaccine. लेकिन जब उन्हें लगा कि जो वैक्सीनेशन पॉलिसी है वो बहुत ही ज़्यादा आर्बिट्रेरी है और डिसेंट्रलाइजेशन ठीक से काम नहीं कर रहा, तो उन्होंने बोला कि वैक्सीन का अब सेंट्रलाइजेशन होगा और बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट ही सबको संभालेगी। तो ऑथर का ये कहना है कि हर जगह डिसेंट्रलाइजेशन काम नहीं करता, कहीं कहीं सेंट्रलाइजेशन की भी ज़रूरत पड़ती है। अब यहाँ पे एक स्कॉच अवार्ड दिया जाता है, तो किसे किसे दिया गया है, नॉन आई ए एस एग्जाम के लिए आप याद रख सकते हैं। तो the Skoch Challenger award for e governance वो मिला minister, minister of tribal affairs को। इसके अलावा Skoch Challenger award for transparency ये मिला मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज को, और जो गवर्नेंस के लिए वो मिला मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट को।
अब जो हेल्थ है, फिर ऑथर ने बोला हेल्थ जो है स्टेट सब्जेक्ट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग, लेकिन इसको भी कॉन्करेंट लिस्ट में डालने की बात की जा रही है ताकि सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसमें अच्छा खासा इंप्रूवमेंट कर सके हेल्थ में। तो अब ट्राइबल अफेयर्स को जो ई गवर्नेंस में है तो वो टॉर्च बेयरर हैं सबके, तो ये स्कॉच अवार्ड आपको पता होना चाहिए किस किस को मिला है अगर नॉन आई एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप तो। अब हम नेक्स्ट में चलते हैं, N S D students oppose online classes, launch petition against authorities. तो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का बेसिकली ये कहना है जो ऑनलाइन क्लासेस हैं उससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, क्योंकि जो इसमें ऑनलाइन क्लासेस होते हैं उसमें इमोशनली मेंटली आपको हर तरीके से जुड़े रहना पड़ता है, तभी आप काम कर सकते हैं। हर चीज़ ऑनलाइन क्लास के थ्रू नहीं हो सकती है। अब हम यहाँ पर देखते हैं, the National School of Drama in Delhi are on a campaign against the institute's online classes at it compromises the value of education and widens the social and class divide within the students. तो basically National School of Drama का ये कहना है कि ऑनलाइन क्लासेस की वजह से वैल्यू ऑफ एजुकेशन में कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है और सोशल और क्लास डिवाइड बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो National School of Drama Students Union has launch the petition, तो उन्होंने एक पिटीशन लॉन्च की है चेंज डॉट ओ आर जी पे इस डिसीजन को चैलेंज करने के लिए जो रिमेनिंग क्लासेस है वो ऑनलाइन ना हो जबकि ऑफलाइन मोड में कराई जाए। N S D is one of the India का बहुत इंपॉर्टेंट आर्ट इंस्टीट्यूशन आपको पता होगा। Being at home in the lockdown students found it difficult to attend online classes, क्योंकि थिएटर में काम जो होता है वो इमोशनली मेंटली फिजिकली डिमांडिंग होता है। तो जैसे ये प्रमोट किया जा रहा है कि ऑनलाइन क्लासेस बहुत अच्छी होती हैं, तो कहीं ना कहीं उसका ड्रॉबैक्स भी है। फॉर एग्जांपल ड्रामा में आप नहीं ऑनलाइन क्लासेस कंडक्ट करा सकते हैं क्योंकि उसमें सब कुछ इंक्लूड होता है। Nonetheless the school has started online classes again without addressing the problems. तो उसके बाद अब चेंज डॉट ओ आर जी पे पिटीशन चल रहा है। Online classes were necessitated as the pandemic made offline work impossible, ठीक है। तो यहाँ पर जो डायरेक्टर हैं एन एस डी के, उनका ये कहना है कि हम मान सकते हैं कि आप पूरी चीज़ें ऑफलाइन नहीं कर सकते, लेकिन कुछ पार्ट तो ऑफलाइन कर सकते हैं ना। तो we admit a lot of things can't be done online. तो बेस्ट भी ये है कि अभी जो पॉसिबल होता है पढ़ा दिया जाए, बाद में फिर सब लोगों को वैक्सीनेट करके वापस से स्टार्ट किया जा सकता है, क्योंकि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में वैसे भी ज़्यादा लोग इनरोल नहीं हैं, इनका ऐसा कहना है। तो said that the school scholarship that each student received at N S D is linked to the education. इसके अलावा online can't be the only solution. जो आर्ट्स इंस्टीट्यूशन है वहाँ पे बहुत स्मॉल पॉपुलेशन ऑफ स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो स्टाफ सबको वैक्सीनेट कर सकता है ताकि कैंपस में वापस से क्लास शुरू की जा सके। इस पेज पर कुछ भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। तो अयोध्या के लैंड डील में एक बेसिकली करप्शन एलेज किया जा रहा है अपोजिशन पार्टीज़ के द्वारा कि एक करप्शन हो गया है जो लैंड डीलिंग्स है उसमें। तो हम बस थोड़ा सा जान लेते हैं, बाकी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं। तो many people donated money towards the construction of the Ram Mandir, more land being bought for the construction of the temple. तो बहुत ज़्यादा, थोड़ा और ज़्यादा लैंड जो भी लोगों ने कॉन्ट्रीब्यूशन दिया उससे खरीदा गया, ठीक है। लेकिन उस लैंड की जो कीमत थी, the people never thought that rupees two crore का जो लैंड था वो खरीदा गया बेसिकली 18.5 करोड़ में। तो यही एलेज्ड स्कैम बोला जा रहा है कि लगभग 16 करोड़ का स्कैम हो गया। तो अब इसके बारे में जब डिटेल्स और आएंगी तो हम देख लेंगे, अभी कुछ खास इसमें बताया नहीं गया है। अब बेसिकली जो आपकी पार्टी है वो 2022 के पोल्स में गुजरात में सारे सीट्स के लिए कॉन्टेस्ट करने वाली है। यहाँ पे नेक्स्ट पेज पर चलते हैं।
The online exam option, तो बेसिकली इस आर्टिकल में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी एग्जाम जब कैंसिल हो गए हैं तो फिर क्या करना चाहिए, ऑनलाइन एग्जाम ऑप्शन कितना सही है कितना नहीं, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ये माइलस्टोन गलवान, तो लास्ट ईयर इसके बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं। अब जंपिंग द क्यू, तो बेसिकली ये है कि जो स्टूडेंट्स बाहर पढ़ते हैं फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में, उनको प्रायोरिटी में उनको पहले वैक्सीन लगाई जा रही है, ठीक है। तो ऑथर का बेसिकली ये कहना है कि हमें सारे स्टूडेंट्स को प्रायोरिटाइज करना चाहिए, कुछ लोगों को नहीं कि आप हाँ आप पहले लगवा लो वैक्सीन, ये नहीं होना चाहिए। तो जंपिंग द क्यू तो बेसिकली वो है कि वो क्यू को जंप करके उनको पहले वैक्सीन दी जा रही है। यहाँ पे वन ईयर आफ्टर गलवान वही चाइना वाला इंसिडेंट है। अब यहाँ पर देख रहे हैं fine judicial movement amid pandemic पे सुप्रीम कोर्ट ने अपना कैसे रोल निभाया उसके बारे में है। The quality of democratic governance anchored in sacrosanct human rights is determined by the integrity and resilience of constitutional institutions established to sustain and nurture its purposes. तो बेसिकली जो डेमोक्रेटिक गवर्नेंस है वो तब तक ही रहती है जब तक कि उसके जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस है वो अपना काम सही से करते हैं और उसके पर्पस को मेंटेन रखते हैं। The role and relevance of these institutions is tested in difficult times, जैसे कि अभी पैंडेमिक के टाइम में टेस्ट हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने अपना रोल बहुत अच्छे से निभाया, जब उनको ज़रूरत लगी उन्होंने इंटरवीन भी किया। फॉर एग्जाम्पल वैक्सीन पॉलिसी के लिए भी इंटरवीन किया, जो वैक्सीन पॉलिसी वो बहुत ज़्यादा आर्बिट्रेरी और इरेशनल, उसके बाद फिर सेंट्रल गवर्नमेंट एक नई वैक्सीन वैक्सीनेशन पॉलिसी के साथ आई। तो cries for justice founded in the promise of Articles 14 and 21 of the Constitution have brought under the scanner और the role of the higher judiciary. जैसे अभी हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ टाइम में जो जुडिशरी वो बहुत ज़्यादा फॉल्टर हो रही थी according to the author in defence of civil liberties, कि वो सिविल लिबर्टीज़ को डिफेंड नहीं कर रही थी। इसके अलावा vacillation in deciding politically sensitive cases, तो सेंसिटिव केसेस में वो वैसिलेट कर रही थी, उसे समझ नहीं आया, मतलब वो वेवर कर रही थी इधर उधर, मतलब आगे आगे टाल रही थी। इसके अलावा apathy to human suffering has been redeemed through elevating judicial pronouncements, demonstrating that national sensitivities and judicial conscience do not lie apart. तो अभी बेसिकली डेस्परेट सिटीजन्स ने ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन के लिए बात की थी क्योंकि बहुत ज़्यादा कैलामिटी आ गई थी और पैंडमिक की जो सेकेंड वेव थी वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक थी। तो इसमें जुडिशियल रिलीफ बहुत ज़्यादा हुआ। फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन सप्लाई के लिए डायरेक्शंस दिए गए, एसेंशियल मेडिसिन के लिए प्रोविजन बनाए गए, हॉस्पिटल बेड्स, एम्बुलेंसेज, इन सबके लिए कोई ना कोई प्रोविजन सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हाँ ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए। तो welfare of children who have lost a parent, ensuring dignity of the dead, facilitating priority vaccination for the vulnerable, directions to decongest jails, तो जेल्स है उनमें डीकंजेशन के लिए तो बहुत सारी चीज़ें ऐसे। इसके अलावा जो ओल्ड एज पेंशन है उनको रेगुलरिटी टाइम पे पेंशन मिलती रहे। तो in a compelling articulation of constitution logic and and morality that has prompted a review by the central government of its flawed vaccination policy. तो उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी वैक्सीनेशन पॉलिसी भी चेंज की। तो बेसिकली ऑथर ने बोला है the challenges of our times demand that constitutional courts जो हैं वो अपने मैंडेट को अच्छे से विगरसली करें, क्योंकि वो custodians of the constitutional principle हैं, तो उनमें लोगों का भरोसा है। और एक देश का डेमोक्रेटिक गवर्नेंस तभी तक है जब तक उसके जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस वो अपना काम ठीक से करेंगे। तो abnegation of judicial authority is not an option when defence of the constitution demand judicial intervention. तो बेसिकली ये आर्टिकल आपको समझ आ गया होगा।
अब ये है illusion of a redistributive justice. तो अभी जी सेवन मीटिंग में ये डिसाइड किया गया कि एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स होना चाहिए, फॉर एग्जांपल 15% का मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स होना चाहिए, और जो कंपनीज होती हैं वो टैक्स हेवन कंट्रीज का फ़ायदा उठाती हैं और वो टैक्स नहीं देती हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स की बात की गई। तो recent G seven meeting saw the finance ministers of the seven nations communicating the commitment to a global minimum tax of at least 15%. This struck a chord, uh, with all those who wish their tax havens no longer prey at their tax base with exemptions and zero corporate tax rates. ठीक है, अब ऑथर ने इसके अलावा बेसिकली OECD का भी एक है base erosion and profit shifting. इसके बारे में बेसिकली हमें पढ़ा होगा कि base erosion and profit shifting क्या है, तो उसके लिए एक एग्रीमेंट OECD का भी है। तो the agreement on the rate is just the beginning of a long way. अब ऑथर ने बोला कि अभी क्लियर नहीं है सारी पॉलिसीज की कैसे मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स में क्या क्या चीज़ें होंगी। तो glancing through the pages it is clear that the complex proposal is designed to shore up taxes from the low tax jurisdiction. तो बेसिकली जो टैक्स हेवन कंट्रीज है उसमें से कैसे हम टैक्सेस को शोर अप कर सकें उसके लिए ये चीज़ें ली जा रही हैं। तो ये जुरिस्डिक्शन देता है अल्टीमेट पेरेंट एंटिटीज़ को जिसके फर्म्स में रेवेन्यू 750 मिलियन यूरो से ज़्यादा है, तो उनका पहला राइट होगा टैक्स करने का। The minimum tax is being hailed as an end to a race to the bottom, essentially implying that even tax incentives. अब अगर फॉर एग्जांपल किसी कंट्री ने अग्री कर दिया इस मिनिमम टैक्स रूल से, तो जो उसके अपने लोकल टैक्स लॉज वो जो लगा रही है, जैसे टैक्स इंसेंटिव्स दे रही है, तो वो शायद अवेलेबल ना रहे उसके बाद। तो the minimum tax is being held as an end to a race to the bottom, essentially implying that even tax incentive that exist in treaty rates of local tax may no longer be available. अब जो पिलर 2 प्रपोजल का है वो है OECD का, जो कि टैक्स चैलेंजेस OECD ने बताए थे, उसके लिए बेस इरोजन प्रॉफिट शिफ्टिंग लेकर आए थे। तो अभी ये क्लियर नहीं है जो डिजिटल टैक्स है, फॉर एग्जांपल इंडिया ने जो इक्वलाइजेशन लेवी लगाया है वो लगा पाएँगे या नहीं लगा पाएँगे। तो any digital tax such as the equalisation levy will not count as a tax paid for the calculation of the minimum rate. History has been in the making for the past 7 years since the inception of the base erosion profit shifting. तो ये मैंने बता दिया। पर ऑथर का ये भी कहना है कि जी सेवन बहुत ही छोटा ग्रुप है डिसाइड करने के लिए कितना मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स होना चाहिए। तो the late arrival of the US, अब यूएस भी पहले जब डोनाल्ड ट्रंप थे तो वो इंटरनेशनल जो ऐसे ग्रुप्स होते थे उनको ज़्यादा तवज्जो तो देते नहीं थे। तो the late arrival of the US is not just altruism but an act of self preservation. The tax cuts introduced by the US during the past 4 years are to be reversed and this can't be done in isolation. तो बेसिकली ऑथर ने ये बोला कि सारे कंट्रीज को साइन अप करना चाहिए इस प्रपोजल के लिए, क्योंकि अगर सारे कंट्रीज नहीं करेंगे तो कंपनीज उन कंट्रीज को ढूंढेगी जिन्होंने इन प्रपोजल पे साइन नहीं कर रखा है। तो if all do not agree to the global minimum tax proposal, it may spark a new sort of competition. Corporations will search for countries without the minimum tax rule as their residence. तो ये है, हमें लग रहा है रीडिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस है, तो बेसिकली ये सिर्फ एक इल्यूजन रह जाएगा रीडिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का। अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। यहाँ पर इंडिया ने बेसिकली कमिट किया था कि वो 26 मिलियन जो हेक्टेयर है डिग्रेडेड लैंड का उसको रिस्टोर करेगा बाय 2030। तो prime minister Narendra Modi on Monday said India is on track to achieve its national commitment on land degradation neutrality. तो बेसिकली लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी की हम 26 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ लैंड जो कि डिग्रेड हो गया उसे वापस से रिस्टोर करेंगे। तो वो ये United Nations high level dialogue on desertification land degradation and drought पर वो ये बात बोल रहे थे।
तो we are also working towards restoring 26 million hectares of degraded land by 2030। तो जो इंडिया का कमिटमेंट है कि हम two point three, two point five to three billion tons of carbon dioxide equivalent हम ऐसा इतना सिंक क्रिएट कर देंगे तो इससे वो हो जाएगा। लैंड एक फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक है बहुत ज़्यादा लाइवलीहुड्स का, लेकिन हम देख रहे हैं कि बीते कुछ सालों में लैंड डिग्रेडेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है और लगभग इसने टू थर्ड पॉपुलेशन को अफेक्ट भी किया है। Therefore we have to reduce the tremendous pressure on land ताकि हम लैंड को जो है हम रिस्टोर कर सकें। तो India has taken the lead to highlight land degradation issues at international forum. इसके अलावा जो दिल्ली डिक्लेरेशन है 2019 का, वो भी इसी बात से डील करता है कि कैसे फॉरेस्ट कवर हमें इंक्रीज करना है, लैंड डिग्रेडेशन को वापस से रिस्टोर करना है। तो adding the 3 million hectares of forest cover was added in the last decade, enhancing the combined forest cover to almost one fourth of the country's total area. तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट न्यूज़ है, यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। यहाँ पे 86% N F S A beneficiaries brought under one nation one ration card scheme. तो basically one nation one ration card ये है कि आप किसी भी स्टेट के हो, नो मैटर what, आपका एक ही राशन कार्ड होगा। आप किसी भी, फॉर एग्जांपल माइग्रेंट पॉपुलेशन के लिए बहुत वो यूजफुल होगा, तो उन्हें अपने बार बार होम स्टेट नहीं आना पड़ेगा कोई भी राशन लेने, वो जिस स्टेट में काम कर रहे हैं वो वहाँ से ही राशन ले सकते हैं। पर कुछ अभी स्टेट्स और यूटीज़ ने इसे इंप्लीमेंट नहीं किया one nation one ration card की स्कीम को, फॉर एग्जाम्पल असम, छत्तीसगढ़, दिल्ली और वेस्ट बंगाल, तो इन्होंने अभी अचीव नहीं किया है। अब सेंटर ने बोला है कि जो one nation one ration card के चलते जो 86% of the total beneficiaries N F S A में हो गए, तो despite several Covid related challenges nearly 69 crore 86% of the total beneficiaries under the N F S A was swiftly brought under the one nation one ration card scheme. ठीक है, तो 86 टोटल बेनिफिशियरीज इसके अंदर आ गए हैं जो कि 32 स्टेट और यूनियन टेरिटरीज के हैं, लेकिन अभी बहुत सारे स्टेट्स रह गए हैं, 4 स्टेट्स और यूटी रह गए हैं, असम, छत्तीसगढ़, दिल्ली, वेस्ट बंगाल, तो इन्होंने अभी इसे नहीं इंप्लीमेंट किया है। तो ये वाला मैटर, तो one nation one ration card scheme है। At first summit with Biden, NATO leaders say China present systemic challenges. तो अब नेटो की मीटिंग हुई थी प्रेसिडेंट बाइडन के साथ, तो NATO leaders designated China is presenting systemic challenges in a summit communique on Monday, taking a forceful stance towards Beijing at Joe Biden's first summit with an alliance that Donald Trump openly disparaged and ridiculed. तो बेसिकली डोनाल्ड ट्रंप नेटो को बोलते थे जो यूरोपियन कंट्रीज है वो बहुत कम पैसा खर्च कर रहे हैं, पर जो अमेरिका उसका नुकसान हो रहा है नेटो में रहने से, तो हम नेटो को छोड़ देंगे। तो उसके बाद अब इस स्टैंड को बिल्कुल रिवर्स करते हुए जो बाइडन है उन्होंने नेटो को बोला है कि बहुत ही हमारा क्रिटिकल अलाई है। तो the new US president has urged his fellow NATO leaders to stand up to China's authoritarianism and growing military might, कि उन्हें स्टैंड अप होने की ज़रूरत है जो चाइना का ऑथोरिटेरियनिज्म है या मिलिट्री माइट है उसके अगेंस्ट। और इसके अलावा उन्होंने बोला कि हम एक अलायंस क्रिएट करेंगे। बेसिकली अलायंस बनाई गई थी पहले, जब ये बनाई गई थी नेटो, तो वो यूरोप को डिफेंड करने के लिए सोवियत यूनियन के द्वारा, जब कोल्ड वॉर कह रहा था।
तो जो language in the summit's final communique which will now set the path for an alliance. अब अभी इससे एक दिन पहले जो जी सेवन समिट थी उसमें भी चाइना के अगेंस्ट बहुत सारे स्टैंड ले गए। फॉर एग्जांपल जो चाइना में ह्यूमन राइट्स अब्यूज होता है जिनजियांग में, हांगकांग को ज़्यादा ऑटोनॉमी देने के लिए, ये सारी बातें की गई थी। और वापस से नेटो लीडर्स की समिट में भी यही सारी बातें हुई हैं कि चाइना जैसे सिस्टमेटिक चैलेंजेस प्रेजेंट कर रहा है तो उससे कैसे डील किया जाए। China's stated ambitions and assertive behaviour के कारण जो रूल्स बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहा है। Biden also told European allies that alliances mutual defence pact बहुत ही सेक्रेड ऑब्लिगेशन है यूएस की, तो ये बहुत ही शिफ्ट था टोन में जो कि ट्रंप यूज़ करते थे। वो ये बोलते थे कि वो विड्रॉ कर देंगे नेटो के साथ क्योंकि जो यूरोपियंस है वो बहुत कम कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं as compare to the America. अब यहाँ पे we are, इसके अलावा जो यूएस है वो कतर से भी बात करें तो meanwhile security officers under NATO command have approach करता है। तो बेसिकली नेटो ने अप्रोच भी किया कतर को कि वहाँ वो वहाँ पर अपना एक बेस बना सके जहाँ पे वो अफगान स्पेशल फोर्सेस को ट्रेन कर सके, क्योंकि अभी यूएस सोच रहा है कि वो एग्जिट कर जाए अफगानिस्तान के साथ, अफगानिस्तान से, तो वहाँ पर तालिबान से डील करने के लिए अफगान फोर्सेस को ट्रेन करेगा कतर के बेसिस पर। तो after two decades of war, forces from 36 countries involved in NATO's Resolute Support Mission in Afghanistan are set to pull out of the countries in coordination with the US troop, क्योंकि यूएस ट्रूप्स अब वहाँ पे विड्रॉ कर रहे हैं, तो वहाँ पे अफगान बेस, अफगान में जो स्पेशल ऑफिसर्स हैं उनको ट्रेन किया जाएगा कतर के बेस में। तो an integral part of Resolute Support has been to train and equip Afghan security forces fighting the Taliban which was ousted. तो बेसिकली तालिबान पहले पावर में था, वो तालिबान पहले पावर में था, लेकिन 2001 में तालिबान को आउस्ट कर दिया गया था। अब ईरान ने अपनी होम ग्रोन वैक्सीन को अप्रूव कर दिया, नॉट इंपॉर्टेंट। हम आगे चलते हैं। यहाँ पर हमें दो आर्टिकल डिस्कस करने हैं, how indicative is GDP. तो जीडीपी है तो जीडीपी बेसिकली होता है क्या, जीडीपी होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड उसे डिस्क्राइब करता है। GDP measures the monetary value final goods and services जो कि बॉट की जा रही बाय द फाइनल यूजर, मतलब जो फाइनल यूजर उसे खरीद रहा है एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम है, फॉर एग्जाम्पल 1 ईयर या फिर क्वार्टर, कुछ भी बोल सकता हूँ। जीडीपी में सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज आते हैं, इंटरमीडिएट वंस नहीं आते हैं। अब जीडीपी को फॉल्टी क्यों बोला जाता है? तो it is true that for a while now GDP dominance is the single most important way to map the health of an economy. उसको बहुत बार क्वेश्चन किया जाता है कि जीडीपी फॉल्टी है, तो ऐसा क्यों किया जा रहा है, तो अभी हम देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो जीडीपी है वो ये नहीं मेजर कर पाता है कि wellbeing of a society कितनी है, and that pursuing policies that solely focus on raising GDP often ends up hurting the welfare of the people. ठीक है, तो अब फॉर एग्जाम्पल कुछ कॉर्पोरेट से सिर्फ वही बढ़ रहे हैं तो जीडीपी तो बढ़ा हुआ दिखेगा, लेकिन जो कॉमन मैन है हो सकता है उसका वेलफेयर ना हुआ हो, लेकिन उस कंट्री के जीडीपी तो ज़्यादा दिखेगा। तो how far are these allegations valid? तो ऑथर ने बोला है जो जीडीपी वो total market value of goods and services in an economy in an year. ये ये नहीं मेजर करता कि वेलफेयर और वेलबींग कितनी हुई है, क्या हैप्पीनेस लोगों को मिल रही है या नहीं मिल रही है, क्या इनक्वालिटी रिड्यूस हुई है या नहीं हुई है, क्या corruption is it a measure of corruption of the lack of it, कि देश में कितना करप्शन है या फिर देश में जो डेमोक्रेसी वो कितनी ज़्यादा रॉबस्ट है, पोल्यूशन है, क्लाइमेट चेंज कितना हो रहा है उस जीडीपी से, तो ये सारी चीज़ें नहीं नापता है जीडीपी, तो इसीलिए जीडीपी को फॉल्टी बोला जाता है। तो ऑथर ने बोला कि फॉर एग्जाम्पल आर्ग्यूमेंट के तौर पर आप देख लो कि एक इकॉनमी जिसमें बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी है, ठीक है, एक इंसान बहुत ज़्यादा कमा रहा है और दूसरा इंसान कुछ भी नहीं कमा रहा है। Falling level of democratic norms, ठीक, वहाँ पे डेमोक्रेटिक नॉर्म्स कुछ भी नहीं है। इसके अलावा सिविल लिबर्टीज़ बहुत कम होती जा रही है, एयर और वाटर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, जेंडर इक्वालिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन हो सकता है उसका जीडीपी ज़्यादा हो, तो इन सारी बातों के बाद भी उसका जीडीपी ज़्यादा हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो जीडीपी है वो नहीं मेजर करता है। तो question is does the existence of any of these ills implies that GDP is a faulty measure of the, तो ऑथर ने कहा कि अगर ये सारी चीज़ें जीडीपी नहीं भी नापता फिर भी हम उसे फॉल्टी नहीं कह सकते। The fact is that GDP एक बहुत ही सिंपल मेजर है and berating it by judging it based on social और मॉरल नॉर्म्स। जीडीपी जैसे सोशल मॉरल नॉर्म्स को नहीं काउंट करते तो आप ये बोल दें कि ये ठीक नहीं है मेजर, ये फॉल्टी है, तो ये बात बिल्कुल गलत है। For example GDP can GDP अगर आपके देश में प्रोस्टिट्यूशन और कोल माइनिंग भी हो रही है तो जीडीपी में वो भी कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है, तो ये जीडीपी का कोई फॉल्ट नहीं है। तो the question of whether an economy should allow either prostitution और माइनिंग और both is completely separate from what happens to GDP. ठीक है, जीडीपी और इन सोशल और मॉरल नॉर्म्स को दोनों को अलग अलग देखने की ज़रूरत है। तो ऑथर ने बोला ठीक है, अगर फॉल्टी ऐसे नहीं है तो क्या ये एडिक्वेट है? तो ऑथर ने बोला नहीं, यहाँ पे एडिक्वेट वो इसलिए नहीं क्योंकि जो डेटा अवेलेबिलिटी है उसमें थोड़ा फॉल्ट है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया की जो इकॉनमी है वो ज़्यादातर फंक्शन होती है इनफॉर्मल सेक्टर के द्वारा, तो इनफॉर्मल सेक्टर में डेटा कहीं ना कहीं मिसिंग हो जाता है और वो जीडीपी में काउंट नहीं हो पाता। For example the mere fact that a large part of India's economy functions in the informal sector suggests that formal estimates of GDP would be missing out and accurately capturing the GDP. अब यहाँ पर ऑथर ने बोला है but doesn't GDP often fail to account for all the things that bring down our welfare. तो ऑथर ने बोला है कि अगर वेलफेयर कम होता है तो जीडीपी उसे अकाउंट में नहीं लेता है। तो ऑथर यहाँ पे काउंटर आर्ग्यूमेंट देंगे, तो अगर कुछ वेलफेयर बढ़ता है तो वो भी नहीं अकाउंट में लेता। This is true, GDP fails to capture the welfare loss. तो वेलफेयर लॉस जो होता है वो जीडीपी नहीं काउंट करता, लेकिन इसका रिवर्स भी ट्रू है, वेलफेयर गेन होता है तो जीडीपी वो भी नहीं काउंट करता। फॉर इंस्टेंस जैसे कि पैंडेमिक में एक सोप के जो बार है या सिंपल मास्क सिर्फ दस रुपये का ही है, लेकिन उसका वेलफेयर बहुत ज़्यादा है एज कंपेयर टू जो उसकी कीमत है, लेकिन इसको काउंट नहीं कर रहा है GDP. As far as the broader question of the people's wellbeing is concerned, of course GDP is is inadequate, but again जैसे लोग बोलते हैं कि जीडीपी इनएडिक्वेट है, लेकिन इसके अलावा हमारे पास और कोई मेथड भी तो नहीं है ना। और हम मेथड क्या यूज़ कर सकते हैं, जीडीपी पर कैपिटा या फिर हैप्पीनेस इंडेक्स, ये सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं बाकी और चीज़ें नापने के लिए। तो there GDP per capita, median income, inequality, net domestic product, लेकिन इन सब में भी कोई कमी। For example GDP per capita income है वो इनइक्वालिटी नहीं नापता है, ठीक है। वो ये बता देगा एक इंसान की पर कैपिटा इनकम कितनी हो सक-, कितनी होगी आपके देश में, पर वो ये नहीं बताएगा कि इनइक्वालिटीज़ कितनी ज़्यादा हैं। तो हर मेथड में कुछ ना कुछ फॉल्ट लाइन्स होती हैं, तो उसके साथ ही रहना होता है। तो ये ऑथर ने बोला है कि moreover it can be shown that GDP per capita fails to spot rising inequalities, जैसे ही मैंने आपको बताया। तो ऑथर ने बोला फिर टेक अवे क्या है, तो इस ट्रू है कि focusing on GDP can lead to policies that are blind to people's broader wellbeing. तो अगर हम जीडीपी को देखकर ही सिर्फ पॉलिसीज बनाएंगे तो ब्रॉडर वेलबींग हम उसको एक काउंट में नहीं ले सकते। तो but it also true that it's easier to berate GDP than to find out. Author ने बोले बहुत आसान है कि आपने बोल दिया जीडीपी फॉल्टी है, लेकिन आपको एक दूसरा मेथड तो लाओ इसको रिप्लेस करने के लिए, तो कोई दूसरा मेथड है नहीं इसे रिप्लेस करने के लिए। जो मेथड्स हैं उसमें भी कुछ ना कुछ फॉल्ट लाइन्स हैं। तो instead of pulling down GDP हम it is better to look at a broader set of variables to get a more nuanced understanding. ठीक है, आप बाकी सारी चीज़ें भी लो, एनएनपी भी लो, कितना है, फैक्टर कॉस्ट, मार्केट कॉस्ट, सब कुछ देखकर फिर बनाओ पॉलिसीज। तो debate around replacing mother for inclusivity. तो बेसिकली जो यूएस है, यूएस ने अपने बजट में मदर के टर्म को रिप्लेस करके बोल दिया बर्थिंग पीपल। तो उनका जो बेसिकली उन्होंने ऐसा क्यों किया है, the United States has the highest maternal mortality rate among developed nations. तो डेवलप्ड नेशंस में देखो तो यूएस का सबसे ज़्यादा मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है, with an unacceptably high mortality rate for black American, Indian, Alaska native and other women. तो जो black American, Indian, Alaska native women उनके लिए तो कुछ ज़्यादा ही है। अब बर्थिंग पीपल क्यों? क्योंकि इंक्लूसिविटी, इंक्लूसिविटी के लिए बर्थिंग पीपल टर्म यूज़ किया गया। तो the term is from the realm of trans rights activism. अब जो ट्रांस लोग हैं उनको भी इंक्लूड करने के लिए बर्थिंग पीपल टर्म यूज़ किया गया है। जो मदर्स है वो बहुत ही रिजिड हो जाता है कि ये सिर्फ फीमेल के लिए यूज हो रहा था, इसी के लिए बर्थिंग पीपल टर्म यूज किया गया, so that people beyond binary gender identities can be represented. Other such terms include chest feeding, जैसे कि पहले ब्रेस्ट फीडिंग यूज़ किया जाता तो अब उस टर्म को चेंज करके चेस्ट फीडिंग। इसके अलावा मेंस्ट्रुएटिंग विमेन होता था तो नहीं, अब मेंस्ट्रुएटिंग पीपल और मेंस्ट्रुएटर्स ये यूज़ किया जाएगा। Those who advocate the use of birthing people say trans men, जैसे कि person assigned the female gender at birth but who identify as man. इसके अलावा जेंडर क्वेयर पीपल वो भी बर्थ दे सकते हैं, तो वो भी इसमें इंक्लूड होंगे अगर हम बर्थिंग पीपल टर्म यूज़ करेंगे। तो they argue that language built around a female mother erases such parents. ठीक है, अगर सिर्फ हम बोले मदर्स से फीमेल मदर्स होती हैं तो जो जेंडर क्वेयर लोग हैं या फिर ट्रांस मैन लोग हैं तो उन वो जो उनकी मदरली केयर होती है वो तो काउंट नहीं होगी ना। अब यहाँ पर ऑथर ने बोला है जैसे ब्रेस्ट फीडिंग को मैंने बताया चेस्ट फीडिंग से रिप्लेस कर दिया, बर्थिंग पेरेंट को यूज़ करने लगे इंस्टेड ऑफ मदर। इसके अलावा सेकंड बायोलॉजिकल पेरेंट या को पेरेंट यूज़ करेंगे इंस्टेड ऑफ फादर। अब पॉइंट या काउंटर पॉइंट क्या है? तो others argue that the term erases women from a struggle, कि अगर हम बर्थिंग पीपल यूज़ करें तो विमेन का स्ट्रगल यहाँ पे काउंट नहीं हो पा रहा है। तो ऑथर के बेसिकली ये कहना तो सिसहेट विमेन भी एलिनेटेड फील करेंगी। तो the counter arguments are that the term does not erase women as women too are people. तो काउंटर आर्ग्यूमेंट ये है कि बर्थिंग पीपल में आप बोल रहे हैं कि विमेन नहीं, उनका शेयर नहीं रिप्रेजेंट होगा, तो बेसिकली अगर आप पीपल यूज़ करें तो उसमें विमेन भी आ ही रही हैं। तो ये सारे ऑथर के पॉइंट ऑफ व्यू में। हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं।
यहाँ पे less than point five percent sign up for the vaccine via rural centres government cited to Supreme Court. तो जो कम्युनिटी सेंटर्स होते हैं तो वहाँ पर जो रूरल लोग थे वो वहाँ पर आकर रजिस्ट्रेशन करा सकते थे वैक्सीन के लिए, लेकिन देखा गया कि बहुत कम लोग आए वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराने। तो over a month after the Supreme Court was told that the common service centres would be roped in to register the rural population. तो वहाँ पे देखा गया कि बहुत कम लोग हैं, लगभग सिर्फ पॉइंट फाइव परसेंट लोग आए। तो अभी हैं क्या कॉमन सर्विस सेंटर्स? तो कॉमन सर्विस सेंटर्स जो कि रन और मैनेज किए जाते हैं बाय द आईटी मिनिस्ट्री, उनको क्रिटिकल नोट्स देखा जाता है जो अर्बन और रूरल डिवाइड है उसको दूर करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल जो कॉमन सर्विस सेंटर्स होंगे गाँव में आपके एक बना हुआ कि लोग जाकर वहाँ पे अपना आधार कार्ड या पैन कार्ड सब कुछ करा सकते हैं। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने डिवाइड को, जो डिजिटल डिवाइड है उसे दूर करने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर्स बनाए थे। तो common service centres run and manage by the IT ministry are seen as critical nodes in the government's efforts to bridge the rural urban digital divide. तो ये these gram panchayat and village level outpost often help residents with digital services, जैसे कि आप वहाँ पे अपना आधार कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो, पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, परमानेंट अकाउंट नंबर के लिए अप्लाई कर सकते हो, बैंक अकाउंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो जो डिजिटल और अर्बन डिवाइड है उससे दूर होगा। अब लोग क्यों नहीं आ रहे रजिस्ट्रेशन कराएँ? तो बेसिकली मैंने आपको बताया था कि वैक्सीन हेजिटेंसी का जो इशू है कि लोगों को लगता है कि जैसे फॉर एग्जांपल उससे वो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, तो ये सारी चीज़ें इसलिए लोग नहीं आ रहे हैं। और लोगों में ये भी हो गया कि वैक्सीन की सप्लाई नहीं है अभी, तो एक बार जब सप्लाई आ जाएगी तो लोग अपने आप ही आने लगेंगे, ऐसा वहाँ के लोगों का मानना है। यहाँ पे ड्रोन्स फॉर वैक्सीन्स, तो जो असेंशियल मेडिसिन ऐसे प्लेस में पहुँचाना जहाँ का टेरेन बहुत डिफिकल्ट है, तो आईसीएमआर ने ये सोचा है कि हम ड्रोन्स यूज़ कर लेते हैं। तो with the focus moving to delivering vaccines in difficult to reach area, the center and state governments are taking the drone route to get to such terrains. ठीक है, तो सेंटर स्टेट्स ने सोचा है कि हम ड्रोन रूट यूज करते हैं। On one hand the ICMR has sought bids from drone operators to supply medicine and vaccines. इसके अलावा जो तेलंगाना गवर्नमेंट है उसने भी अपना एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जो कि है मेडिसिन फ्रॉम स्काई, जिसमें वो कंपनीज को यूज़ करें, फ्लिपकार्ट और डूंजो जैसी जिनके पास पहले से ये एक्सपीरियंस है, वो Telangana drone delivery scheme to develop and execute drone deliveries there. तो as per ICMR's tech services on its behalf, the aim is to develop a feasible model for vaccine delivery, ताकि हर लास्ट माइल कवरेज हो सके वैक्सीन डिलीवरी की। इसमें ये क्या करेंगे, तो ICMR is seeking unarmed aerial vehicles capable of operating beyond visual line of sight and can cover distances of 35 kilometer and minimum altitude of 100. तो इसमें जो सिविल एविएशन के स्टैंडर्ड्स उन सबको भी फॉलो करेंगे। तो बस आपको ये पता होना चाहिए कि ड्रोन्स का भी यूज़ कर सकते हैं इन सारी चीज़ों के लिए। आई होप आपको ये न्यूज़पेपर समझ आया हो। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.